हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी फायर में। दोस्तों, आज से मैं आप लोगों के लिए daily current affair की वीडियो विथ स्टैटिक जीके के साथ लेकर के आऊँगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों की वीडियो बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या दिया है और डेली बेसिस पर CURRENT AFFAIR रहेगा दोस्तों। तुम्हारा पहला क्वेश्चन क्या है, फीफा रैंकिंग 2021 में भारत की रैंक कितनी अभी जारी हुई है फीफा रैंकिंग, तो उसमें भारत की रैंक कितनी है दोस्तों? तो भारत की रैंक है 106। उसमें पहले रैंक, पहले रैंक पर कौन सा देश है? पहले रैंक पर है बेल्जियम। दूसरे रैंक पर कौन सा देश है? ब्राज़ील है। तीसरे रैंक पर कौन सा देश है? फ्रांस है दोस्तों। और आपसे हमेशा पूछा जाता है हर एग्जाम में, वन डे एग्जाम में, कि फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है। तो फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association. ये फीफा का फुल फॉर्म होता है दोस्तों। अब आपसे पूछा जाता है कि फीफा की स्थापना कब हुई थी? तो फीफा की स्थापना हुई थी 21 मई 1904 में। और ये कहाँ पर हुई थी? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में फीफा की स्थापना हुई थी। आगे हम बात करते हैं कि फीफा मेंस वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुई थी। जो फीफा मेंस वर्ल्ड कप है इसकी शुरुआत हुई थी 1930 में। और जो पहला वर्ल्ड कप हुआ था वो किस देश में हुआ था? उरुग्वे में हुआ था। और इसकी जो विजेता टीम थी, जो पहला वर्ल्ड कप हुआ था फीफा का 1930 में, उसमें विजेता टीम कौन थी? उरुग्वे थी। उरुग्वे में हुआ था। और उसकी विजेता टीम भी कौन थी? उरुग्वे थी। और वो विजेता टीम कौन थी? अर्जेंटीना थी। ठीक। और जो फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप शुरुआत, वर्ल्ड कप की शुरुआत कब हुई थी? फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप की शुरुआत हुई थी 1991 में दोस्तों। ये रही पूरी स्टैटिक जीके की जानकारी पूरे फीफा वर्ल्ड कप से। ठीक। अब हम आगे बात करते हैं, अपना दूसरा क्वेश्चन क्या है। दूसरा क्वेश्चन है, भारत की किस फिल्म को ऑस्कर 2022 के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया है? तो वो कौन सी मूवी है? वो है कुंजगल। एक तमिल मूवी है जिसका जो, अ, इंटरनेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर जो इसका अनुवादन हुआ है उसका नाम क्या रखा गया है? कंकड़। ठीक दोस्तों, क्या नाम रखा गया है? कु-, कुंजगल का इंटरनेशनल लेवल पर क्या नाम रखा गया है? कंकड़ रखा गया है। और मूवी को जिन्होंने निर्देशित किया है उनका नाम क्या है? विनोद राज पी एस। इन्होंने इसे निर्देशित किया है। और इनके जो निर्माता हैं विघ्नेश शिवन और नयनतारा। ठीक। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ऑस्कर से कि ऑस्कर की शुरुआत कब हुई थी? तो ऑस्कर की शुरुआत कब से हुई थी? 1929 में ऑस्कर की शुरुआत हुई थी। अगला हमारा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, एडिडास का ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है या किसे बनाया गया है? तो दीपिका पादुकोण को एडिडास का ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के निर्वाचन आयोग ने सभी मतदान केंद्रों की डिजिटल मैपिंग करने के लिए डिजिटल मैपिंग करने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो उस ऐप का नाम क्या है? गरुड़ है। क्या नाम है? गरुड़ है, जिसको भारत के निर्वाचन आयोग ने लॉन्च किया है सभी मतदान केंद्रों से डिजिटल मैपिंग के लिए मैपिंग के लिए इस इस ऐप को लॉन्च किया गया। ठीक, अब हम इसके स्टैटिक जीके के बारे में बात करते हैं निर्वाचन आयोग से। तो निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। और जो आपसे कई बार या कई एग्जाम में, हर एग्जाम में नियर अबाउट पूछा जाता है किसी न किसी शिफ्ट में कि प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे, तो प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। अब आपसे वर्तमान का पूछ लिया जाता है कि वर्तमान के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो सुशील चंद्र वर्तमान के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। ठीक, अगला हमारा क्वेश्चन है, राइटिंग फॉर माई लाइफ एक पुस्तक है, राइटिंग फॉर माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक कौन है? रस्किन बॉन्ड है। अगला हमारा क्वेश्चन है, इक्यानवा दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों ये 2019 के लिए दिया गया है, 2019 के लिए दिया गया दादा साहब फाल्के पुरस्कार, तो किसे दिया गया है? रजनीकांत को। ठीक, अब बात करते हैं कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना कब हुई थी? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार की स्थापना 1969 में हुई थी। और इसके जो पहले पुरस्कार विजेता थे या जिन्हें दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था वो कौन थे? अभिनेत्री देविका रानी थी, जिन्हें सबसे पहले दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था। ठीक, अगला हमारा क्वेश्चन है, चीन ने अंतरिक्ष में मलबे के शमन प्रौद्योगिकी के परीक्षण और सत्यापन के लिए किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया है? तो उस उपग्रह का क्या नाम है दोस्तों? सिजियान 21। सिजियान 21 इस प्रक्षेपण, इस उपग्रह का नाम है, जिसके जो अंतरिक्ष में मलबे होते हैं उसे कम करने के लिए के लिए चाइना ने एक अपना उपग्रह भेजा है, उसका नाम क्या है? सिजियान 21। अब बात करते हैं कि कि चाइना की राजधानी कहाँ पर है? बीजिंग में है। और चाइना की राजधानी कहाँ है? बीजिंग है। और इसकी मुद्रा क्या है? रेनमिनबी है। ठीक, अगला हमारा क्वेश्चन है, दक्षिण कोरिया ने पहले स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट को लॉन्च किया है, उस रॉकेट का नाम क्या है? तो दोस्तों उस रॉकेट का नाम क्या है? नूरी। दक्षिण कोरिया ने पहले स्वदेशी निर्मित यानी खुद से निर्मित किया है एक स्वदेशी रॉकेट, अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है, उसका नाम क्या रखा है? नूरी रखा है। अब इसके बारे में स्टैटिक जीके के बारे में देख लेते हैं आ, साउथ कोरिया का। तो साउथ कोरिया की राजधानी कहाँ है? सियोल है। और उसकी मुद्रा क्या का क्या नाम है? उसकी मुद्रा का नाम है वॉन, या दक्षिण कोरियाई वॉन। ठीक, तो दोस्तों ये रहा आपका daily current affair की पहली वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आई होगी। तो दोस्तों हमसे जुड़ने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।